अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। काफ़ी देर बाद हम आपसे मुलाकात हो रही है। आइए आज मैं आपको black and white designing में स्लीव डिज़ाइन बनाना सिखाऊंगी, जो कि आज आजकल बहुत ट्रेंडिंग में है, क्योंकि मुहर्रम चल रहे हैं और बहुत से लोग जो हैं वो black and white जो हैं वो कपड़े पहनना बहुत पसंद करते हैं। अब ये देखें, मेरे पास चौड़ाई में आठ इंच और लंबाई में बाजू के साइज़ का एक कपड़ा मौजूद है, जिस पे मैं छः इंच पे निशान लगा रही हूँ। दूसरी साइड पे भी हम लोग छः इंच पे निशान लगाएंगे और इन दोनों निशानों को मिलाकर एक कटिंग लाइन बना लेंगे। इसके बाद हम कैंची की मदद से इसको काट लेंगे। इस डिज़ाइन को आप बाजुओं के लिए, दामन के लिए और ट्राउज़र के लिए यूज़ कर सकते हैं। इसके लिए हमें एक पट्टी चाहिए जो कि डेढ़ इंच की है। इसको हम लोग दोनों साइडों से फोल्ड करके डबल करेंगे तो ये हमारे पास तकरीबन ये पट्टी आ जाएगी। इसको हम अब सिलाई लगाएंगे एक किनारे पे जहाँ से खुला है और इसको इसी तरीके से दोनों साइडों से थोड़ा थोड़ा सा मोड़ते हुए डबल करेंगे। फिर उसके ऊपर हाथ की मदद से प्रेस करेंगे और इसको सिलाई को लगाते जाएंगे। इसी तरह से हम लोग जो है वो पट्टियाँ जो हैं वो तैयार कर लेंगे। अब देखें हमारे पास पट्टियाँ जो हैं वो तैयार हो चुकी हैं। अब हम इसको डेढ़ इंच इसकी लंबाई को लेते हुए इसकी कटिंग करेंगे और छोटे छोटे से पीसेस डेढ़ इंच में कटिंग करके अपने पास जमा कर लेंगे। अब इसको जब हम लोगों ने designing के लिए उतनी ही चौड़ी पट्टी के ऊपर, कागज़ की पट्टी के ऊपर हम लोग इसको जोड़ेंगे और फासला नहीं छोड़ेंगे और इसको साथ साथ करके सिलाई की मदद से कागज़ पे जोड़ते जाएंगे। ये देखें हम लोगों ने अपनी पट्टियां जो हैं वो जोड़ ली हैं। अब हम उल्टी साइड से यानी कि पेपर वाली साइड से रखते हुए इसको लगा लेंगे। और अब देखें हम लोग दोनों साइडों से लगा चुके हैं। अब पेपर को हम लोग उतार देंगे। पेपर को उतारने के बाद ये देखें दोनों साइडों के ऊपर मैंने सिलाई लगा ली है ताकि दोनों साइडों से पट्टियां जो हैं वो पक्की हो जाएं। अब हम इसकी designing शुरू करेंगे। पहले हम लोग लेस को लगाएंगे। लेस जो है वो आप मेरे चैनल पर सीख चुके हैं दर्जी की तरह लेस लगाने का आसान तरीका। उसी मेथड को फॉलो करते हुए आप लेस को लगाएंगे। लेस को उल्टा रुख रखते हुए फिर उसको प्रेस करके सीधे रुख से हम लोग फोल्ड कर लेंगे। अब देखें designing जो है वो बनानी शुरू करते हैं। सुई में डबल धागा डालने के बाद जो पट्टियां हम लोगों ने लगाई हैं उसके बिल्कुल सेंटर में से धागे और सुई की मदद से एक बो की शक्ल में डिज़ाइन बनाएंगे, चुनट बनाते हुए, और फिर उसके बाद मोती का यूज़ करेंगे। मोती जो है वो बिल्कुल ज़ोर से नहीं खींचेंगे, उसको थोड़ा सा लूज़ रखेंगे और फिर दोबारा से चुनट बनाते हुए उस पट्टी को एक बो की शक्ल दे देंगे। इसी तरह हम लोग उसको दोबारा से धागे के साथ पक्का करेंगे, सुई धागे के साथ, और फिर अंदर से सुई दोबारा से निकालते हुए मोती का इस्तेमाल करते हुए अगली पट्टी को भी इसी तरीके से बना लेंगे। इसी मेथड को यूज़ करते हुए हम लोग, लेकिन इस बात का ख्याल रखिएगा कि धागे को पक्का करना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ये डिज़ाइन ढीला हो जाएगा और बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। इसी तरीके से पक्का करते हुए और मोतियों का इस्तेमाल करते हुए हम लोग इस डिज़ाइन को बनाते जाएंगे और सारी पट्टियों पे बिल्कुल इसी तरीके से डिज़ाइन को बना लेंगे। ये देखें, मैं अपने डिज़ाइन को कंप्लीट कर चुकी हूँ। डिज़ाइन कंप्लीट करने के बाद मैंने पीछे जो कपड़ा हमारे पास था उसको मैंने इस तरह की मदद से नीट किया और फिर उसके बाद ये देखें डबल फोल्ड करते हुए जहाँ पर हम लोगों ने पट्टी लगाई थी उसी जगह पर फोल्ड करके तरपाई कर ली है, ताकि पीछे से भी उसकी नीटनेस बरकरार रहे।
Black and white जो है वो बहुत से लोगों का फेवरेट कलर होता है। अब मैं अपनी अगली वीडियोस में भी आपको black and white में डिज़ाइनिंग का designing के बहुत से तरीके बताऊंगी। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।